दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं color os 11 या फिर realme ui 2, यानी कि अगर आप Oppo या फिर Realme के किसी फ़ोन के यूज़र हैं और आपका डिवाइस android 11 पे है तो आपको पता होना चाहिए कि android 11 में एक नई फीचर्स दी जा रही है Oppo और Realme की तरफ से, और वो फीचर है dynamic RAM expansion. और आज के इस वीडियो में इसी के बारे में एक इंपॉर्टेंट जानकारी आपको देने वाले हैं। सबसे पहले उन यूजर्स के लिए कुछ बातें हम यहाँ पर बताना चाहेंगे जो अभी नए हैं, उनको अगर पता नहीं है कि ram expansion होता क्या है तो उनको हम बता देते हैं कि ram expansion जो है एक वर्चुअल रैम की फैसिलिटी है जो कि आपके इंटरनल स्टोरेज को रैम में कन्वर्ट कर देती है और जिससे आपका परफॉर्मेंस डिवाइस का इंप्रूव हो जाता है। यानी कि मल्टीटास्किंग अगर आप करते हैं तो रैम की कमी होने वाली नहीं, आप मनचाहा रैम जो है इंक्रीज कर सकते हैं। ये जो है अपडेट्स Realme या फिर Oppo के सारे phones में मिलेंगे जो कि android 11 पे रन कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर अपडेट क्या है चलिए आपको बता देते हैं। तो दोस्तों अपडेट ये है कि dynamic RAM expansion की जो फीचर है ना दोस्तों, वो सारे यूजर्स को एक जैसे नहीं मिलने वाले हैं। यहाँ पर वेरिएंट वाइज चेंजेस किए गए हैं। कैसे चेंजेस किए गए हैं चलिए आपको बता देते हैं। सबसे पहली बात कि आपके पास अगर चार जी बी चौंसठ जी बी वाला फ़ोन है और आपको android 11 की अपडेट मिल चुकी है तो ram expansion के जरिए अगर आपका रैम चार जी बी का है तो उसको मैक्सिमम आप तीन जी बी ही इंक्रीज कर सकते हैं, यानी कि सात जी बी तक इंक्रीज कर सकते हैं, बशर्ते आपके इंटरनल स्टोरेज में तीन जी बी एक्स्ट्रा यहाँ पे स्टोरेज होना चाहिए खाली। जब फ्री स्पेस होगी तीन जी बी तब जो है आप रैम को तीन जी बी तक इंक्रीज कर सकते हैं। हालांकि आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होंगे, एक जी बी इंक्रीज करना है, दो जी बी इंक्रीज करना है या फिर मैक्सिमम तीन जी बी इंक्रीज करिएगा, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। यानी कि जो चार जी बी चौंसठ जी बी वाला वेरिएंट होगा या फिर चार जी बी रैम अगर आपके फ़ोन में है तो आपका रैम मैक्सिमम सात जी बी तक इंक्रीज किया जा सकता है। अब वहीं पे बात करते हैं अगर छः जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी या फिर आठ जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी वाले वेरिएंट के लिए, तो यहाँ पर कुछ चेंजेस किए गए हैं। यानी कि अगर आपका फ़ोन आठ जी बी रैम पर रन कर रहा है पहले से तो आपके रैम को यहाँ पर पाँच जी बी तक इंक्रीज किया जा सकता है, यानी कि तेरह जी बी तक कर सकते हैं। वहाँ पर ऑप्शन होगी दो जी बी, तीन जी बी और पाँच जी बी की। तो ये यहाँ पर चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे चार जी बी, चौंसठ जी बी और छः जी बी या फिर आठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी में। छः जी बी वाले को पाँच जी बी तक इंक्रीज कर सकते हैं, जबकि चार जी बी वाले को आप तीन जी बी तक इंक्रीज कर सकते हैं, जबकि आठ जी बी वाले को भी आप पाँच जी बी तक ही इंक्रीज कर सकते हैं। तो ये चेंजेस किए गए हैं। अब बात करते हैं कि कौन कौन से phones में मिलेंगे। अभी अगर आपके पास डाउट है तो हम आपको यहाँ पर क्लियर कर दें कि Realme या फिर Oppo के कोई भी phones है जिसमें आपको android 11 मिली है ना, तो उसमें अपडेट के थ्रू ये फीचर दिए जाएंगे और दिए भी जा रहे हैं। तो आने वाले अपडेट का इंतजार करिए। ram expansion की फीचर परसों अनाउंस की गई है शायद, हाँ परसों अनाउंस की गई है कि वो सारे डिवाइस में मिलेंगे। जैसे फोर जी प्लस के बारे में या फिर कैरियर एग्रीगेशन कह लीजिए, उसके बारे में मैंने बताया था कि सारे डिवाइस में आने वाले हैं। तो ऐसा ही कुछ होने वाला है ram expansion feature की। हालांकि यह एक Android 11 की फीचर है, इसलिए इसे देना कोई यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आपके डिवाइस का हार्डवेयर सपोर्ट नहीं करता। ये तो आपके इंटरनल स्टोरेज को ही कन्वर्ट कर देती है रैम में। तो आपके फ़ोन में इंटरनल स्टोरेज अगर फ्री है तो आप अपने मन मुताबिक रैम को इंक्रीज़ कर सकते हैं। भले ही यह वर्चुअल रैम होगी, लेकिन इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। तो ये अपडेट जो थी वो dynamic RAM expansion की थी कि यहाँ पर तीन जी बी ही इंक्रीज कर सकते हैं, चार जी बी चौंसठ जी बी को, और आठ जी बी वाले को पाँच जी बी तक हम इंक्रीज कर सकते हैं, लेकिन सारे phones में मिलेंगे। तो उम्मीद है कि अब आपके सारे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे ram expansion feature को लेकर। अब इंतजार करिए कि किस अपडेट में आपको ram expansion की फीचर मिल जाए, और अगर आपको मिल चुकी है तो ज़रूर बताइएगा कि कैसा है डिवाइस का परफॉर्मेंस ram expansion के बाद। हालांकि मेरे किसी भी फ़ोन में अभी तक नहीं आए हैं, जैसे ही आती है डिटेल्स में आपको ज़रूर बताएंगे कि किस तरह से वर्क करता है। अगर आपको मिली है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, लेकिन हम मिलेंगे किसी नई वीडियो में। हमें दीजिए इजाज़त। Thank you.